एक बार जब मेरा दिल्ली वाला मासी का बेटा आया था तो वो मेरे लिए वो क्या कहते हैं? अम, उसे KFC हाँ KFC का चिकन लाया था। कितना स्वादिष्ट था वो। उस दिन भी ऐसा ही मौसम हो रहा था। आज भी मेरा वो KFC खाने का बहुत मन कर रहा है। सुमन बहू, बाहर तेज हवा चल रही है। जो बोरी हमने झोपड़ी पर लगाई थी वो तेज हवा से उड़ गई है। जरा उन्हें बिन कर ले आ। जी माँ जी। सुमन वो बोरी उठाकर लाती है। तभी उसकी अमीर देवरानी अपने पति के साथ कार में बैठकर KFC जाने की तैयारी कर रही होती है। बाहर खड़े सुमन और अपने सास ससुर की तरफ़ देखकर अंजलि कहती है, वाह, कितना सुहाना मौसम है। आज तो हम KFC जाकर कुछ अच्छा और लजीज खाएँगे। पर देखो तो कहीं से कुछ जलने की बू आ रही है। कहीं ऐसा तो नहीं मेरे गरीब ससुराल वालों को भी लालच आ रहा होगा KFC खाने का। लेकिन इन गरीबों को तो ये भी नहीं पता होगा कि KFC होता क्या है। वैसे मेरी भी क्या ही किस्मत है, जब जी चाहूँ जाकर खा सकती हूँ। लेकिन मेरी गरीब जेठानी, जिसका पति मजदूर है, उसके नसीब में ये सुख भी नहीं। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है देवरानी जी, हम अपने घर में रूखा सूखा खाकर भी बहुत खुश हैं। फिर अंजलि मुँह बनाकर अपने पति के साथ KFC चली जाती है। दरअसल अंजलि अमीर घर से थी। अंजलि और नितिन की लव मैरिज हुई थी, जिस कारण वो अपने गरीब ससुराल आते ही उस झोपड़ी से ऊब गई, जिसके बाद उसके पिता ने उसके ससुराल के सामने ही उसके लिए बड़ा घर बनवा दिया, जिसमें वो अपने पति के साथ शिफ्ट हो गई। साथ ही नितिन पढ़ा लिखा था, इसलिए वो अंजलि के पिता की कंपनी में ही बतौर मैनेजर जॉब करने लगा, जबकि बेचारी सुमन का पति पढ़ा लिखा नहीं था, जिस कारण वो मजदूरी करके अपना घर चलाता था। KFC खाने के बाद वो कुछ पैक करवा कर घर भी ले आती है। वो घर पहुँचती है तो अपने आँगन में सुमन झाड़ू लगा रही होती है। हाई हील पहनने की वजह से अंजलि का पाँव उलझता है और वो गिरते गिरते बचती है। ये देख अंजलि अपनी जेठानी की तरफ़ मुँह बनाकर कहती है, लगता है इस KFC को देखकर किसी की नीयत खराब हो रही है। हम्म। बेचारी सुमन चुप रह जाती है और अंजलि अपने घर के अंदर चली जाती है। इतने में सुमन का पति राजीव कुछ पैसे लेकर घर आता है।
सुमन देखो, आज मैंने एक सब्जी वाले के पास उसकी सब्जी बेचने का काम किया, क्योंकि आज उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए उसने अपनी कमाई का एक हिस्सा मुझे भी दे दिया। ये देखो, तीन सौ रुपए।
मन तो मेरा भी आज KFC खाने का कर रहा है, लेकिन इन्होंने इतनी मेहनत से ये पैसे कमाए हैं, फिर मैं उनसे ये पैसे कैसे मांग सकती हूँ?
किस सोच में पड़ गई सुमन?
कुछ नहीं जी, आप हाथ मुँह धो लीजिए, मैं खाना लगा देती हूँ। उस रोज सुमन ने अपना मन मार लिया, लेकिन अब वो समझ गई कि एक की कमाई से कुछ नहीं होगा, इसलिए उसने भी अगले दिन से अपने लिए काम ढूंढना शुरू कर दिया। लेकिन उसके पैसे भी घर खर्च में ही लग जाते हैं। बड़ी मुश्किल से उसने जैसे तैसे कंजूसी करके पांच सौ रुपए की बचत की, जिसे देख सुमन ने सोचा, आज मैं इन पैसों से थोड़ा सा KFC खरीद कर लाऊँगी, फिर माँ बाबूजी और राजीव जी को भी उसका स्वाद चखाऊँगी। देखना, वो उन सबको बहुत पसंद आएगा। ये सोचकर सुमन काम पर जा ही रही होती है कि इतने में उसके ससुर उसे आवाज़ देते हुए कहते हैं,
अब, अब सुमन बहू, अब मेरी दवाइयाँ खत्म हो गई हैं। अब, अब क्या तुम शाम को आते वक्त लेती आओगी?
जी जी बाबूजी, मैं ले आऊँगी। बेचारी सुमन का चेहरा फिर लटक गया। एक बार फिर KFC खाने की उसकी इच्छा अधूरी रह गई। उधर अंजलि शाम को शॉपिंग कर घर लौट रही होती है कि तभी उसे नींद की झपकी आने लगती है, जिस वजह से वो सामने देख नहीं पाती और उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है। चारों तरफ़ लोगों की भीड़ इकट्ठी हो जाती है। लौटते वक्त सुमन की नज़र उस भीड़ पर जाती है। हे भगवान, लगता है किसी का एक्सीडेंट हुआ है। न जाने किसी ने एंबुलेंस को फ़ोन भी किया है या नहीं, मुझे जाकर देखना चाहिए। सुमन जाकर देखती है तो वो कार उसकी देवरानी की होती है, जिसमें उसकी देवरानी बेहोश पड़ी होती है। उसके सर से खून बह रहा होता है। सुमन जल्दी से एंबुलेंस को फ़ोन करती है और अपनी देवरानी को अस्पताल लेकर जाती है।
अच्छा हुआ आप इन्हें सही समय पर ले आए, नहीं तो ज़्यादा खून बहने की वजह से इनकी मौत भी हो सकती थी।
कुछ देर बाद सभी घर वाले पहुँच जाते हैं। फिर एक सर्जरी के बाद अंजलि को होश आता है। तीन दिन बाद उसे घर ले आते हैं। सुमन अपने काम से कुछ दिनों के लिए छुट्टी ले लेती है। अब वो सभी गरीब ससुराल वाले अंजलि की खूब सेवा करते हैं। अंजलि को अब अपनी करनी पर बहुत पछतावा हो रहा था। कुछ दिनों में अंजलि पूरी तरह ठीक हो जाती है। फिर एक रोज वो KFC से ढेर सारा अलग अलग तरह का खाना और चिकन पैक करवा लेती है और अपने गरीब ससुराल वालों के पास जाती है। फिर सुमन से और अपने सास ससुर सबसे अपने किए की माफ़ी मांगती है। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने आप लोगों के साथ कितना बुरा किया, लेकिन अब मुझे अपने किए पर बहुत पछतावा है। कोई बात नहीं बहू, देर आए दुरुस्त आए। जेठानी जी देखिए मैं आप सबके लिए क्या लेकर आई हूँ। KFC KFC तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया देवरानी जी, मेरा सच में मन कर रहा था इसे खाने का। चलिए अब जल्दी से खाना लगाते हैं। आज मैं और राजीव भी आप सबके साथ बैठकर KFC खाएँगे। इसके बाद सभी घर वाले मिलकर उस गरीब झोपड़ी में बैठकर एक साथ खुशी खुशी KFC खाना खाते हैं। और कितनी दूर है जी जगदीश भाई साहब का घर?
अनिल बेटा, कितनी दूर दिखा रहा है इस रास्ते से? पापा, दो घंटे का रास्ता मानकर चलो।
दो घंटे अभी बाकी हैं। अच्छा थोड़ी देर और सुस्ता लेती हूँ। तिलक राज के बहुत ही खास मित्र जगदीश चंद्र की बेटी की शादी थी। लड़के वाले नेपाल रहते थे, इसीलिए जगदीश चंद्र शादी के लिए नेपाल गए थे और उन्होंने तिलक राज को भी नेपाल शादी में आने का न्योता दिया था। इसीलिए तिलक राज अपने परिवार के साथ अपने दोस्त की बेटी की शादी के लिए पहुँच रहे थे।
पर अचानक,
आ, क्या हुआ ड्राइवर साहब? आपने कार क्यों रोक दी? साहब आगे रास्ता बंद है। शायद कोई चट्टान गिरी हुई है। अरे अब आगे कैसे जाएँगे? भैया जरा सुनना ये चट्टान कब तक हटेगी? कब तक रास्ता खुलेगा कुछ बता सकते हो? भैया कल सुबह तक तो ये रास्ता बंद ही रहेगा। अब तो शाम होने वाली है भैया। कल से पहले नहीं खुलेगा। साहब हमें कल तक इंतज़ार करना होगा। कल से पहले ये रास्ता नहीं खुलेगा।
अब क्या करेंगे? हम तो यहाँ पर किसी को जानते भी नहीं हैं।
जगदीश का फ़ोन नहीं मिल रहा। पापा यहाँ फ़ोन के नेटवर्क नहीं आ रहे। लगता है ये कोई गाँव है।
चाची, पानी भरने के लिए तुम्हें इतनी दूर आने की क्या ज़रूरत थी? मैं अकेली आ जाती। अरे गीता बिटिया, तू अकेले कितना पानी भर कर लाती और इसी बहाने मेरी थोड़ी सैर हो जाती। बहुत प्यास लगी है। बिटिया, जरा सुनना, थोड़ा पानी मिल जाएगा? हाँ हाँ ये लो माँ जी ठंडा ठंडा मटके का पानी पियो। शुक्रिया बेटी। आप मुझे प्यार से गीता कहो, मेरा नाम गीता है। वैसे आप लोग यहाँ के तो नहीं लग रहे। हाँ हम लोग दिल्ली से आए हैं। यहाँ काठमांडू में हमारे रिश्तेदार की शादी है, पर ये रास्ता बंद है और सब कह रहे हैं कि कल तक रास्ता खुलेगा। आप सब मेरे साथ मेरे घर चलो। क्यों चाची? अब आप नेपाल में हमारे मेहमान हो तो हम मेहमानों को गाड़ी में तो नहीं छोड़ सकते ना? जी, गीता बिल्कुल ठीक कह रही है। आप सब हमारे घर चलो और रात वहीं रुकना। यहाँ जंगल का इलाका है, जानवरों का खतरा रहता है।
मैं शायद ये लोग ठीक कह रहे हैं। वैसे भी तुम बहुत थक गई हो और रात गुजारने के लिए कोई तो जगह चाहिए ही। अब अनिल बेटा तुम ड्राइवर के साथ गाड़ी यहीं लगवा दो हम पैदल ही चलते हैं। आगे तो गाड़ी ले जाना ठीक नहीं रहेगा। अब ठीक है पापा आप लोग चलो मैं आता हूँ।
सब लोग गीता और उसकी चाची के साथ उनके घर जाते हैं। गीता और उसके चाचा चाची सबकी बहुत सेवा करते हैं।
साहब गीता दो साल की थी तब इसके माँ बाबूजी इस दुनिया से चले गए। तब से गीता को हमने अपनी बेटी की तरह ही पाला है और गीता ने भी हमें हमेशा माता पिता की तरह ही समझा है। हमारी और भी दो बेटियाँ हैं। हम अपनी तीनों बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। अब बस गीता के हाथ पीले हो जाएँ, उसके बाद हम अपनी दोनों बेटियों की भी शादी कर देंगे।
वैसे कोई लड़का देखा है आपने? नहीं बहन जी, बस ढूंढ ही रहे हैं। अब हम इतने पैसे वाले भी नहीं हैं कि ज़्यादा दहेज दे पाए, पर जितना हो सकेगा हम अपनी बेटी के लिए ज़रूर करेंगे। अच्छा लड़का मिल जाए तो हमारी चिंता दूर हो जाएगी। इतनी देर में अनिल भी गाड़ी लगवा कर आ जाता है। गीता बिटिया, एक थाली में दाल भात और ले आ, अभी लाई चाची। गीता अनिल के लिए भी दाल भात ले आती है। गीता देखने में बहुत सुंदर थी। अनिल उसे देख रहा था, गीता भी उसे देख रही थी। सब लोग बातें करने लगते हैं। उमा को समझ आ रहा था कि सचमुच नेपाल में आकर उन्हें ऐसा महसूस ही नहीं हुआ कि वो किसी पराये देश आए हैं। बहुत अच्छे से गीता और उसके चाचा चाची मिलकर सबकी सेवा करते हैं। अगले दिन वहाँ से जाने से पहले उमा गीता के चाचा चाची से बोली, बहन जी, हमें गीता बहुत पसंद आई है। हमारी अनिल से बात हुई है। हम वापसी में फिर से आपके घर आना चाहते हैं, पर हम अपनी नेपाली बहू अपने साथ ले जाने के लिए सगाई करके जाएँगे। सच? आपने ये कहकर बिन माँ की बच्ची को बहुत बड़ी खुशी दे दी है। अनिल और गीता एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा देते हैं। सच, उन दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया था और फिर कुछ समय बाद
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि सम।
उमा अपने घर में नेपाली बहू ले ही आती है। बहन जी, आपकी नेपाली बहू तो बहुत सुंदर है। आप एक बार इसके हाथ के दाल चावल और सेल रोटी खाकर देखो, उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। हमारी नेपाली बहू ने रसोई संभाली है। अब नेपाल के मशहूर व्यंजन का आनंद लो। लाओ गीता बहू, सबके लिए खाना लगा दो। जी माँ जी, अभी लगाती हूँ। गीता सबके लिए नेपाली व्यंजन परोसती है। सबको गीता के हाथ का नेपाली खाना बहुत पसंद आता है। अरे वाह गीता बहू, तुम्हारे हाथों में तो साक्षात माँ अन्नपूर्णा का वास है। बहुत स्वादिष्ट खाना बनाया है। ये लो, हमारी ओर से शगुन रखो। हमने तो इससे पहले नेपाली खाना कभी खाया ही नहीं था। आज तुम्हारे हाथों का नेपाली खाना खाकर सचमुच आनंद आ गया। सब लोगों के मुँह से गीता जब अपनी तारीफ़ सुनती है तो वो बहुत खुश होती है। उमा बहुत खुश थी कि उसके घर में एक बहुत ही संस्कारी और सुशील बहू के कदम पड़े थे, जिससे घर में रौनक आ गई थी। उमा की नेपाली बहू ने आते ही घर और रसोई को इतने अच्छे तरीके से संभाल लिया था कि उमा की सारी चिंताएँ दूर हो गई थी। गीता भी खुश थी कि उसे उमा के रूप में प्यार करने वाली माँ जैसी सास मिल गई थी।